इलो फ्रेंज आपने अग्सर देखा होगा कि बच्चे यानि की छोटे बच्चे खाना खाने में काफी जीजदवा करते हैं. हम जो भी चीज को उनके स्वास्ते के लिए यानि कि उनकी सेहत को देखकर उन्हें खिराने की कोशिश करते हैं वही खाना उन्हें सबसे ज्यादा बोरिंग लगता है. और टेस्टी पता है क्या लगता है? बाजार में मिलने वाला स्ट्रीट फूड, जंग फूड और केक वगेरा, ये सारी चीज़े बच्चों की जबान पर चड़ी रहती हैं, और इसी के वज़े से घर पर बना हुआ हेल्थी खाना उन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, खास करकी बेबी फूड, कई बार छोटे बच्चे बेबी फूड को सही तरीके से खाते नहीं है, क्योंकि वो छोटे होते हैं, इसलिए और चीज़ों का टेस्ट उन्हें ज्यादा बसंद होता है, अपने बेबी फूड को छोड़ता है, इसलिए जानते हैं, आज बेबी फूड को और भी टेस्टी बनाने के बारे में कोई अन्य तरीके हैं, टिप नमबर बच्चों को अंडा केवल उबले हुए रूप में या फिर ओमलेट के रूप में ही दे, आप चाहें तो अंडो का सालड बना सकते हैं, अंडो को अच्छे तरीके से उबालिए और उसको सबजी के साथ मिक्स करके सालड बना लीजे, या फिर अंडे की रोली बना सकते हैं, या फिर अंडों की कोई और डिश बना सकते हैं आप एक अच्छी सी recipe book खरीद कर लेया ही उसके अंदर ऐसी काफी recipes आपको आसानी से मिल जाएंगी बच्चों को जब भी खाना देखने में interesting रगता है तो उसे खाने में वो ज्यादा वक्त बिल्कुल नहीं लगाते हैं इसे लिए अपने खाने में थोड़ी सी variation लाइए टिप नमबर टू है दाल छोटे बच्चों को दाल काफी ज्यादा पसंद होती है specially तब जब उसके taste के according बनी होती है टिप नमबर 3 है साग सबजिया सबजियों का सेवन बच्चों को जरूर कराना चाहिए लेकिन सबजियों को पुराने बोरिंग स्टाइल में पकाने के बज़ाए आप सबजियों को नए स्टाइल में पका सकते हैं जैसे कि बच्चों को पास्ता और चाwn में काफी ज्यादा पसंद होती है आप पास्ता और नूडल्स दोरा बना सकते हैं लेकिन उस खाने के अंदर पास्ता और नूडल्स की क्वांटीटी को कम करके सब्सियों की मात्रा को ज्यादा कर दीजे क्योंकि वो नूडल्स के अंदर मिली होंगी इसलिए बच्चे आसानी से उसे खा जाएंगे So friends, यह है कुछ ऐसे आसान से तरीके जो बेबी फूड को और भी ज्यादा इंटरस्टिंग मना सकते हैं इस वीडियो को देखिए और अपने व्यूज को हमाय साथ शेयर करिए मेरी ब्यूटी और हैल्ज से रिलेटीब वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए